जीवन एक गून्ज है, एक छोटा बच्चा अपने माज से नाराज होकर चिलाने लगता है, मैं तुमसे नफरत करता हूँ, उसके बाल वा फटकारे जाने की डर से घर से भाग गया, वा पहाड़ियों के पास जाकर चिखने लगता है, मैं तुमसे नफरत करता हूँ, और वही आवाज गून्जी, मैं तुमसे नफरत करता हूँ, उसने जिंदिगी में पहली बार गून्ज सुनी थी, वह डर कर बच्चाओ के लिए मा के पास भागा और बोला घाटी में एक भुरा बच्चा है जो चिलाता है मैं तुमसे नफरत करता हूँ मैं तुमसे नफरत करता हूँ उसकी मा सारी बात समझ गई और उसने अपने बेटे से कहा कि वह पहाड़ी पर जाकर फिर से चिला कर कहना मैं तुम्हे प्यार करता हूँ चोटा बच्चा वह पहाड़ी पर गया और चिलाया मैं तुम्हे प्यार करता हूँ और वही आवाज गुझी और इस प्रकार इस घटा से उस बच्चे को एक सीख मिली हमारा जिवन एक गूंच की तरह है हमें वही वापस मिलता है जो हम देते हैं दोस्तों कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए अपनी दोस्तों के साथ सेयर कीजिए साथी सस्क्राइब कर दिजिए जिससे इस तरह की इंट्रेस्टिंग और नौलिजबल कहानिया आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे साथी इस कहानी से आपको क्या सीखने को मिला अपनी राए हमें कमेंट करके अवश्य बताएं कहानी सुनने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद